हाई फ्रेंड आज आपके साथ सेर करेंगे चने की दाल की फपोरी इसे बनाना बहुत एजी है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है यह देख सकते हैं इसे बहुत एजी बे में बनाया जा सकता है तो चलिए इसे बनाना इस्टार्ट करते हैं यहां हमने लिया चने के द दाल और मलका मसूर आप से चनिक दाल ले सकते हैं इसे हमने त्यों से तीन घंटे भिगो के रखा था अब इसे मिक्सर में पीस लिया बारिक यहां आट करें धन्या प्यास हरी मीट्स जीरा इन सब को हम इस दाल में आट कर देंगे इन्हें हाथों के हिल्प से अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसमें आट करेंगे वन स्पून नमाख यहां आट कर रहे हम गरम मसाला यह सारे मसाले हमने पीस के रखे हैं ग्रेवी के लिए ग्रेवी वाला मसाला इसमें आट करेंगे यहां हमने एक बतर में पानी बॉयल किया है उसके उपर इस तरका रखेंगे हम छणना यहां पे हम सारी पकोडियों को इस तरह कट कर लेंगे यह देख सकते हैं हम एक एक करके सारी पकोडियों को कट कर लेंगे हमने सारी पकोडियों को अच्छे से कट कर लिया है इन्हें लीड लगा कर 10 से 15 मिलट तक स्टीम होने देंगे 15 मिलट के बाद हमाई पकोडी अच्छे से स्टीम हो चुकी है अब इन्हें हम सारी पकोडीयों को अलग-अलग कर लेंगे इस तरह हमने एक पैन में आयल लिया है अब इन्हें पकोडीयों को सैलो फ्राइ करेंगे दोनुत साइड से पलट-पलट कर गोल्डन फ्राइ करेंगे चलिए मिशाव करते हैं ग्रेवी यहां हमने लिया प्यास, लहसुन, अद्रक, दालचीन लकडी, जीरा, काली मिर्च, बड़ी लाइची, लॉंग, छोटी लाइची इन सब को हम मिक्सर जार में पेस्ट लेंगे यह देखें इन सब का मना लिए पेस्ट अब इसमें हल्दी पॉड़र आट करेंगे वन स्पून हल्दी पॉड़र आट किया हैं अब इसमें हम वन स्पून रिट्च चिली पॉड़र, लाल मिर्च पॉड़र आट करेंगे आपको तीखा के कॉड़िंग लेना है, जैसे आप तीखा खाना पसंद करें वन स्पून हम यहां धन्या पौडर राट कर रहे हैं अम इन सब को कर लेंगे मिक्स यहां हमने मेथी तेज पत्ता से तड़का लगाया है अब इसे हमारे चलने मसाला इनको अच्छे के भुनेंगे यहां हम हाफ स्पून नमक राट करेंगे हमारे फ्राई की हुई पकोडियां रेडी हैं अब इन पकोडियों को हम मसाले में आड़ कर देंगे यह देखे इस तरह हम पकोडियों को मसाले में आड़ कर देंगे और इन्हें अच्छे से हम मिला लेंगे जे देखिये दो मिनर तक हमारी पॉकॉड़िया अच्छे से कुख हो गई हैं इन पे लगा दे Yuk अपने गरेवी के कार्डिंग पानि एड कर सकते हैं जैसे आपको गरेवी रखना हो अब इसमें आट करेंगे हाप स्पून नमक क्योंकि हमने या लिया था पानी अब इन सब को अच्छे से मिक्स करके इस पे लगा देंगे लेड और इन्हें पांच मिनटर अच्छे सोने देंगे कुक यह हमारी भफोरी बन के रेडी है यह खाने में बहुत ही टेस्टी है इसे गधनिया पर्ति से कर देंगे गार्निश अगर मेरी ये रिस्पी पसंद आई हो तो अपने एक्सपीरियंस मेरे कमेंट बॉक्स में सेर करना मत भूले गया प्लीज मेरे चैनल कर दिजे सब्सक्राइब और इसे कर दिजे लाइक